हलो दोस्तो नमस्कार मेरा नाम है राजेश दोस्तो आज की इस वीडियो में रसाइन विज्ञान यानि कमेश्टी के टॉप 50 प्रिवियस एर कोस्टन को देखने वाले हैं जो कि सभी कमपेटिटिव इग्ञाम के लिए पूर्डेट है दोस्तो इसलिए वीडियो को बिना स्क प्रिप्सन बॉक्स में दे दे रहा हूं यदि आप देखना चाहते हैं तो उन सभी वीडियो को आप देख सकते हैं जो कि सभी कमपेटिटिव इग्जाम के लिए इंपोर्डेट है दोस्तो और दोस्तो यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किये हैं तो चैनल को साइट अंसर हो जाएगा संतुलित रशानिक समीकरण में अभिकारक पच्छ वा उत्पात पच्छ में परमानु की संख्या समान होती है दोस्तो आप भी साथ साथ में अंसर देते चलिएगा ताकि आपका भी अस्कोर पता चल सके कि आप 50 कोशन में कितना कोशन का अंसर सही देपाएं हैं नेक्स्ट कोशन क्या है कोशन नमबर दो है निमनांकित में से कौन सा गुंधर्म ठोस द्रव गैस के लिए भिन है तो इसका रायट अंसर हो जाएगा अनुमो की गती दोस्तो अनुमो की जो गती होती है उसका गुंधर्म ठोस द्रव गैस के लिए भिन होती है नेक्स्ट कोशन है सूर्य से उर्जा उत्सर्जित होती है तो सूर्य से उर्जा उत्सर्जित होती है नाभिक के सनलयान के द्वारा नेक्स्ट कोशन क्या है कोशन नमबर चार है जब कोई वस्तू धनावेसित होती है तो वह क्या करती है तो वह इलेक्ट्रोन को परित्याग कर देती है इसका राय टंसर हो जाएगा ओप्शन नमबर A नेक्स्ट कोशन है कोशन नमबर 5 है कोशन नमबर 5 है दोस्तो नाभी के रियक्टर में भारी जल यानि डूटेरियम उक्साइट का परियोग किस रूप में किया जाता है तो इसका राय टंसर हो जाएगा मंदक के रूप में परियोग किया जाता है नेक्स्ट कोशन क्या है एलकेन का सूत्रे क्या होता है तो एलकेन का सूत्रे होता है कोशन नमबर 6 का राय टंसर हो जाएगा ओप्शन नमबर B CNH2N plus 2 होता है Next question है ऐसे दो तत्वों जिसमें electron के संख्या भिन भिन होती है लेकिन जिनकी दर्मान के संख्या समान हो उसे क्या कहते है तो दोस्तों उसे संभारिक कहते है दोस्तों बहुत important question है Next question है Question number 8 है ऐसे परमानु जिनके परमानु करमांग सम्मान परंतु परमानु भार भिन भिन होते है क्या कहलाते है तो दोस्तों इसका राय टंसर हो जाएगा उसे समस्थानिक कहते है Next question है दोस्तों ध्यान देज़ेगा Next question है किसी तत्वे की परमानु भार 35 है तथा electron 18 है तो उस तत्वे में proton की संख्या कितनी होगी तो इसका भी राय टंसर क्या हो जाएगा option number B 18 ही होगी Next question Question number 10 है किस अनू में बंद कोन अधिक्तम होता है तो दोस्तों इसका राय टंसर क्या हो जाएगा राय टंसर हो जाएगा option number D CO2 अनू में बंद कोन अधिक्तम होती है Next question है हीरा में कार्बन 4-1 दूसरे से अनूबद होते है तो इसका राय टंसर क्या हो जाएगा question number 11 का राय टंसर हो जाएगा option number A tetrahydral Next question है question number 12 है थियो कॉल रबबर है तो थियो कॉल रबबर है इसका राय टंसर क्या हो जाएगा राय टंसर हो जाएगा संस्लिस्ट रबबर थियो कॉल संस्लिस्ट रबबर होता है Next question question number 13 है निम्न लिखित में से किसमी विदूद सा शन्योजन यवम सा शन्योजन बंद होते हैं तो right answer इसका क्या हो जाएगा? Question number 13 का right answer हो जाएगा Option number C, sulfide dioxide Next question, question number 14 है किस गय से सड़े अंडे की तरह गंद आती है? तो दोस्तों, इसका right answer क्या हो जाएगा? Hydrogen sulfide से सड़े अंडे की तरह गंद आती है Next question क्या है? Question number 15 है, कैथोड किरने क्या है? तो दोस्तो कैथोड किरने क्या है इसका रायट अंसर हो जाएगा कॉस्चन नमबर 15 का रायट अंसर हो जाएगा ओप्सन नमबर A इलेक्ट्रोन की धारा बहुत इंपोडेंट कॉस्चन है दोस्तो नेक्ट कॉस्चन कॉस्चन नमबर 16 है गोबर गैस में मुख्याता है कौन सी पाए जाती है तो कौन सी गैस पाए जाती है दोस्तों इसका राय टंसर हो जाएगा मीथेन गैस पाए जाती है नेक्स्ट कोशन कोशन नमबर 17 है लफिंग गैस होता है तो लफिंग गैस कौन सा होता है दोस्तों इसका राय टंसर हो जाएगा राय टंसर हो जाएगा ओप्सन नमबर C नाइट्रस ओक्साइड होता है नेक्स्ट कोशन है कोशन नमबर 18 है प्रोड्यूसर गयस का इंधन तथा नाइट्रोजन के सोथ के रूप में परियोग किया जाता है यह गयस प्राप्त की जाती है तो यह गयस किस चीज से प्राप्त की जाती है तो इसका राय टंसर क्या हो जाएगा राय टंसर हो जाएगा ओप्सन नमबर D भाप के उधिप्त कोक पर परवाहित करके प्राप्त की जाती है नेक्स्ट कोशन क्या है question number 19 का question number 19 है soda water बनाने के लिए कौन सी gas का परियोग किया जाता है तो इसका right answer क्या हो जागा दोस्तो right answer हो जागा carbon dioxide gas का परियोग soda water बनाने के लिए किया जाता है next question है question number 20 है बहुत important question है दोस्तो इसलिए आप इसे याद कर लेजेगा अगर ये एक बार में याद नहीं होता हो तो आप वीडियो को दवारा देख लेजेगा next question क्या है question number 20 है hydrogen gas समान्यता तयार की जाती है तो hydrogen gas समान्यता तयार की जाती है tanukrit H2SO4 के साथ सुध ज़ास्ते की अभी किरिया दवारा next question है question number 18 है द्रावित पेट्रोलियम गैस के परमुक संगटक है तो दोस्तों इसका आइट अंसर हो जाएगा option number C butane और ISO butane द्रावित पेट्रोलियम गैस के परमुक संगटक होते है next question क्या है question number 22 है तापमान को कितना कम कर देने से सभी कैस सुन्य आइटन घेरेंगी तो इसका राइट अंसर क्या हो जाएगा question number 22 का राइट अंसर हो जाएगा minus 273 degree centigrade तापमान को कम कर देने से सभी कैस सुन्य आइटन घेरेंगी next question question number 23 है बायल नियम नियमने लिखित इस्तिती में लागू होता है इसका राइट अंसर क्या हो जाएगा राइट अंसर हो जाएगा बायल नियम नियत अपमान के लिए लागू होता है next question है question number 24 है तापमान और दाब की समान इस्तितियों के अंतरगत सभी गैसों के समान आयतन में अनुमों की समान संख्य रहती है यह नियम क्या कहा जाता है तो इस नियम को क्या कहा जाता है दोस्तो question number 24 कराय टंसर हो जाएगा इस नियम को अवे गादरो नियम कहते हैं इस कराय टंसर हो जाएगा option number A next question question number 25 service station पर motor कारों की की जाने वाली परदूसन जाच दौरा नियम नांकित में से किसकी जाच वा अनुमान किया जाता है तो इसका राय टंसर हो जाएगा question number 25 बहुत important question है दोस्तो इसका राय टंसर हो जाएगा option number A शीशा वा कारबन next question question number 26 है दोस्तो दोस्तो उमीद करता हूँ कि आप 25 में अधिक से अधिक असकोर प्राप्ट कर पाये होंगे दोस्तो उमीद करता हूँ कि 24 तो सही जरूर कर दिये होंगे next question question number 26 है आदर्स गैस की उर्जा अधारित है तो इस कराय टंसर क्या हो जाएगा question number 26 कराय टंसर हो जाएगा option number C आदर्स गैस उर्जा तापमान पर अधारित होती है next question है question number 27 है दो गुबारों को हैड्रोजन तथा हेलियम के समान गराम अनुमों से भरा जाता है दोनों में से एक ही अकार के छेत किये जाते है सबसे पहले कौन सा गुबारा संकुचित होगा तो इस बहुत important question है दोस्तो तो इसका राइट अंसर हो जाएगा hydrogen से भरा हुआ जो गुबारा होगा सबसे जल्दी संकुचित हो जाएगा next question क्या है next question है दोस्तो एक अभे गादरो संख्या का मान कितना होता है बहुत important question है दोस्तो तो एक अवेगादरो संख्या का जो मान होता है यह होता है ओप्सन नमबर भी सही होगा 6.02-10 के पावर 23 होता है नेक्स्ट कोशन है दोस्तो कोशन नमबर 29 से 1 मोल बरावर होता है दोस्तो एक मोल बरावर होता है कोशन नमबर 29 का राय टंसर हो जाएगा 6 गुने 10 के पावर 23 होता है Next question है NTP पर 44.8 लिटर CO2 के मोल की संख्यां कितनी होगी तो इसका right answer क्या हो जाएगा दोस्तो Right answer हो जाएगा Option number B Option number A होगा दो इसका right answer हो जाएगा Next question है Next question है दोस्तो NTP पर किसी दरब के एक मोल का आइतन होता है बहुत important question है दोस्तो यह इसका right answer हो जाएगा 20.4 लिटर होता है Next question क्या है Question number 32 है Carbon Mono Oxide की अभिकिरिया 300 degree centigrade पर Hydrogen से कराने पर क्या बनती है तो इसका right answer क्या हो जाएगा Question number 32 का right answer हो जाएगा Methane Gas बनती है Next question Question number 33 है Question number 33 है दोस्तो विदुद बल्ब में कौन सी Gas परियुक्त होती है तो विदुद बल्ब में बहुत important Question है दोस्तो विदुद बल्ब में nitrogen gas भरी जाती है Next question है Next question है दोस्तो Tube light में मुख्य रूप से Gas भरी जाती है तो Tube light में जो Gas भरी जाती है इसका सही उतर होगा पारे की वास्प तथा आरगन को भारा जाता है इसका राया टंसर हो जाएगा option number B next question question number 35 है कौन सी गैस cigarette lighter से निकलती है बहुत important question है दोस्तो इसका राया टंसर हो जाएगा butane gas जो होती है cigarette के lighter से निकलती है next question question number 36 है शक्रिये gas परमानों से सबसे बाहरी कछ्छा में कितने electron होते है दोस्तो इसका राया टंसर हो जाएगा option number C 8 electron होते है next question question number 36 है निमने में से कौन सा सक्रिये gas नहीं है इसका राया टंसर क्या हो जाएगा राया टंसर हो जाएगा option number A bromine जो है वो अक्रिये gas नहीं है next question क्या है question number 38 है निमने लिखित में से कौन सी आदर्स gas नहीं है तो इसका राया टंसर क्या हो जाएगा राया टंसर हो जाएगा option number C silicon जो है वो आदर्स gas नहीं होती है next question question number 49 है निमने लिखित में से कौन सी गैस चुनने के पानी को सफेद बनाती है तो दोस्तों बहुत important question है question number 49 का राय टंसर हो जाएगा carbon dioxide यानि option number C सही होगा next question है निमने लिखित में से कौन सी गैस green house प्रभाव के लिए विशेश कर जिम्मेवार है बहुत important question है दोस्तों इसका राय टंसर क्या हो जाएगा राय टंसर हो जाएगा option number D right answer क्या हो जाएगा option number D carbon dioxide जो है green house प्रभाव के लिए उतरदाई है next question है question number 41 है किसके जलने से carbon dioxide गैस निकलती है तो दोस्तों बहुत important question है question number 41 का राय टंसर क्या हो जाएगा हीरा को जलने से carbon dioxide गैस निकलती है next question green house प्रभाव में प्रित्वी के वाता बरन को गर्म होना किसके कारण से होता है तो दोस्तों इसका राय टंसर क्या हो जाएगा question number 42 का राय टंसर हो जाएगा इंफरा रेट किरने के उपस्थिदी के कारण वाता बरन का गर्म हो जाना होता है next question क्या है question number 43 है अस्रू गैस का रासाइनिक नाम क्या है बहुत important question है दोस्तों इसलिए आप ध्यान देजेगा अस्रू गैस का रासाइनिक नाम है chloroacetophenon repeat करते हैं दोस्तों chloroacetophenon next question क्या है question number 44 है बहुत important ये भी question है दोस्तों निमने में से एक परमानविक गैस है question number 44 इसकराय टंसर क्या हो जाएगा इसकराय टंसर हो जाएगा option number D helium जो है वो परमानविक गैस है next question है निमने लिखित में किसका विश्तरित रूप से बहुत कराने में परियोग किया जाता है बहुत important question है दोस्तों तो इसकराय टंसर क्या हो जाएगा chloroform का परियोग किसी ब्यक्ति को बेहुस करने में परियोग किया जाता है next question है question number 46 question number 46 का question है निमने में से किस का sorry निमने में से किस गैस का उपयोग bacteria को मारने में किया जाता है इसका राय टेंसर क्या हो जाएगा इसका राय टेंसर हो जाएगा option number 1 chlorine का परियोग जो है वो bacteria को मारने में किया जाता है next question क्या है question number 47 है एक आदर्स gas की तुलना में अती उच दाव पर एक वास्तविक gas घरती है तो इसका राय टेंसर क्या हो जाएगा राय टेंसर हो जाएगा कम आईतन घरती है next question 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 number 48 है समान्य गैस समी करण क्या है तो समान्य गैस का समी करण क्या है बहुत important question है दोस्तों तो इसका राय टेंसर हो जाएगा option number B PV is equal to new RT next question क्या है question number 49 है coal gas किसे कहते हैं बहुत important question है दोस्तों तो कोल गैस किसे कहते हैं, तो हाइट्रोजन, मीथेन और कार्बन मोनो अक्साइड को कहते हैं, इसका राये टंसर हो जाएगा, ओप्शन नमबर A, नेक्स्ट कोशन है, अमले वर्षा मुख्यता किस गैस के कारण होती है, बहुत इंपोर्टेंट कोशन है ये भी, तो इसका राये टंसर हो जाएगा, ओप्शन नमबर C, सल्फर डियोक्साइड के कारण, अमले वर्षा होती है, दोस्तो ये थे पचास इंपोर्टेंट कोशन, जो कि कमेस्ट्री का है, उम्मिद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, यदि दोस्तो पसंद आय हो तो वीडियो को लाइक कर देजगा, और यदि हाँ मारे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें लेजगा दोस्तों,